चलिए इस क्वेश्चन में क्या है पढ़ लेते हैं। ब्लू बर्ड्स लिमिटेड है, कहता है हमारा गिवन है एप्लीकेशन 25 35 25 ऑन फाइनल कॉल बैलेंस। तो सर हमारे पास कितने शेयर थे? दस हज़ार शेयर और सौ रुपये का एक है, तो सौ में से कितने का हिसाब हो गया सर? पच्चीस, पैंतीस, साठ और बीस, पच्चीस, पिछहत्तर का नहीं, साठ और बीस, तो ये कितने का बचेगा? पंद्रह। बैलेंस निकाल लिया। कैसे निकालेंगे बैलेंस पता चल गया, क्योंकि उसने बोला एक शेयर कितने का है? सौ का। तो अगर सौ का एक शेयर है तो पूरा हिसाब किताब सौ बनना चाहिए, तो इसके हिसाब से हमने निकाल लिया। अब कहता है the application were receive nine thousand share, हमने नौ हज़ार शेयर का एप्लीकेशन रिसीव किया। These accepted, all money due were received except, कहता है कि भैया नौ हज़ार शेयर यानी दस हज़ार इशू किए थे तो नौ हज़ार आए, तो कौन सा वाला केस हो गया? Under subscribe. All money were duly receive except the call money, call money के ऊपर दो सौ शेयर के पैसे नहीं आए। Give journal entry, cash book भी बनाना है, journal entry भी करना है, record the transaction, the expense of shares amount दस हजार, इसमें और भी कुछ अमाउंट जोड़ दिए गए हैं। तो सर सबसे पहले क्या देता है क्वेश्चन में, मैंने इशू किए थे, मैंने इशू किए थे दस हजार, सर एप्लीकेशन रिसीव हुआ नौ हजार, सौ रुपये का शेयर था जिसका कैटेगराइज करें हम पच्चीस, पैंतीस, पच्चीस और पंद्रह, ठीक है, और पंद्रह। चलिए अब कहता है कि भाई सब पैसे मिल गए, कहता है all money were receive except the call money. Call money यहां से स्टार्ट होगा, तो यहां पे एक व्यक्ति फेल हुआ जिसके पास दो सौ शेयर थे, वो क्या हो गया? फेल। आगे कहता है कि journal entry रिकॉर्ड ट्रांजैक्शन, हमें कैश बुक भी बनाना है तो मैं अभी बना के दिखाऊंगा कैश बुक भी कैसे बनेगा। Expense on share issue amount दस हज़ार, दस हज़ार रुपये हमारा शेयर इशू पे एक्सपेंस भी हुआ, इसकी भी एंट्री करेंगे। तो पहले बेसिक बेसिक एंट्री तो कर ले हम, ये मैं करूंगा अभी, बस आपको ध्यान से देखना है, कोई बीच में कोई क्वेश्चन नहीं करेगा। Bank account debit to share application, जो हमने सीखा है पहले हम वो अप्लाई कर लेते हैं। कितने से होगा सर ये? नौ हज़ार इंटू में पच्चीस, यही होगा, तो कितने आ गए? दो लाख पच्चीस हजार।
इसके बाद share application to equity share capital दो लाख पच्चीस हजार। अगली एंट्री पे आते हैं, bank account debit, sorry share allotment to equity share capital, कितने, कैसे आएगा, नाइन्टी के मल्टीप्लाई पैंतीस, तो तीन लाख पंद्रह हजार, ठीक है ना। अब आ जाते हैं बैंक में पैसे पूरे आएंगे, यहाँ तो कोई फेल नहीं हुआ। टू शेयर अलॉटमेंट तीन पंद्रह। यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट है जो मैं कर रहा हूँ उसके ऊपर, बुक में से आंसर देख के कोई ना बोले सर ऐसा होगा तो वैसा होगा, मुझे पता है बुक में क्या कर रखा है नहीं कर रखा है, हम बाद में उसके डिस्कशन करेंगे। पहले यहाँ तक जो हमने सीखा है वो सही चल रहा है। अगली एंट्री करेंगे हम share first call to equity share capital, और सर ये कितने होंगे, अमाउंट देखा जाए दो लाख। अब जब बैंक में पैसा आएगा तो पूरे पैसे नहीं आएंगे, दो पच्चीस में से माइनस हो जाएगा हमारा दो सौ इंटू में पच्चीस यानी पाँच हज़ार। सर ये पाँच हज़ार कैसे आया, दो सौ गुणा में पच्चीस, माइनस कर देते हैं, कितने बनेंगे, हाँ दो लाख बीस हजार। अब arrear पाँच हजार और to share, to share allotment, to share allotment नहीं, first call, first call, to share first call कितने, दो पच्चीस, दो पच्चीस। बच्चे कह रहे हैं सर तीन पचास है, भगवान। भाई आप पुरानी क्लासेस को रजिस्टर पे अच्छे से नोट करिए और अच्छे से समझिए। जब हमारा अंडर सब्सक्राइब वाला केस था तो जो एप्लीकेशन रिसीव होता है उसी से एंट्री करते हैं। तो एप्लीकेशन रिसीव हमारा नौ हज़ार है तो नौ हज़ार से हमने एंट्री करी है। पुरानी क्लासेस को बार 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 देखिए जब तक आपको समझ में नहीं आता।
पंद्रह। मुस्कान, आप पंद्रह क्या बोल रहे हो मुझे समझ में नहीं है। आपकी किताब में क्या लिखा है आई डोंट, मुझे नहीं पता भैया। मैंने एक एग्जाम्पल लिखा है, उसको देख लीजिए आप, और इसके हिसाब से समझ के आपको करना है। आप सब इधर उधर की बातें कर रहे हैं, ऐसा ले रखा और आंसर को देख रहे हो और आंसर को देख के मैच कर रहे हो। तो भाई आंसर को बुक के अंदर तो सौ चीज़ें, अभी मैं तो बेसिक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ अभी आपको। अभी मैं किसी का भी डाउट नहीं लेने वाला हूँ, जब पूरे सवाल हो जाएंगे मेरे तब मैं डाउट लूंगा। और इसके बाद अगली एंट्री आ जाते हैं, फाइनल कॉल ना, share final call to, share final call to equity share capital. दूसरा मैंने अभी कहा था आपको, मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूं, कुछ सवाल सेम भी होंगे और कुछ सवाल के मैं डिजिट को चेंज करूंगा। कॉपीराइट का इशू तो यही है ना कि भैया मैं पब्लिशर का सेम टू सेम सवाल नहीं लिख सकता, यही दिक्कत है थोड़ा सा। तो कुछ के ना मैं थोड़े बहुत डिजिट ऊपर नीचे हो तो बिल्कुल मैच करो, तो आप ऐसे मत बोल दो कि क्वेश्चन गलत है, नया क्वेश्चन है। आपके किताब वाले का वहाँ पे देख के आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कर सकते हो, ठीक है ना। कई बार टाइपिंग में रह जाता है और कई बार मैं क्वेश्चन जानबूझ के थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ उसमें मैं। तो सर यहाँ पे क्या आएगा सर, नौ हज़ार मल्टीप्लाई पंद्रह, एक पैंतीस, ठीक है। और इसके बाद बैंक, सर बैंक में पेमेंट आना था एक पैंतीस, लेकिन पूरे तो आएंगे नहीं, माइनस तीन हज़ार, कितने आएंगे, एक लाख बत्तीस हज़ार। तीन हज़ार कैसे आया, दो सौ इंटू में पंद्रह, कॉल्स इन arrear और टू शेयर फाइनल कॉल और एक पैंतीस आ गया। अब हम ना कैश बुक बना लेते हैं। कैश बुक देखिए सर, कैश बुक में अगर हम ध्यान से देखें, पहले समझ लीजिए, जहां जहां बैंक लिखा है उसकी एंट्री करेंगे। ध्यान दीजिए, कैश बुक में सिर्फ जहां जहां बैंक लिखा है उसकी एंट्री करेंगे। तो कैश बुक में एक ये आने वाला है, जहां जहां बैंक लिखा है उसकी एंट्री करेंगे।
ये वाला नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, एक ही ये आएगा, और ये भी नहीं आएगा, एक ही ये आएगा, ये भी नहीं आएगा, एक ही आएगा। तो जहाँ जहाँ मैंने टिक मार्क लगाया वो कैश बुक से रिलेटेड है। तो बैंक है, बैंक में पैसा आ रहा है तो टू में आ जाएगा ये। सर टू क्या आएगा? शेयर एप्लीकेशन। जो लेजर पोस्टिंग करते थे ना ग्यारहवीं में, बैंक में गए और टू शेयर एप्लीकेशन, और कैश बुक मतलब बैंक अकाउंट ही है ये। कैश बुक का मतलब बैंक अकाउंट ही बन रहा है ये। अब आ जाते हैं यहाँ पे कितने, दो लाख पच्चीस हजार, ठीक है। इसके बाद टू, अब आगे चलते हैं तो यहाँ पे क्या है, टू अलॉटमेंट शेयर, ये कितना है सर, ये तीन लाख। और आगे बढ़ेंगे तो टू शेयर फर्स्ट कॉल कितने, फर्स्ट कॉल में दो लाख बीस हजार। बैंक वाली एंट्री देखनी है आपने, सिर्फ बैंक वाली, जितना पैसा बैंक में आ रहा है। और उससे आगे जाएँगे तो यहाँ पे बैंक में एक लाख बत्तीस हजार, टू फाइनल कॉल एक लाख बत्तीस हजार। इसका टोटल कर लेंगे और टोटल करके लिख देंगे by balance, balance CD, by balance CD कितने, एट नाइन्टी टू थाउजेंड, ठीक है। तो यही आ जाएगा एट नाइन्टी टू। अब ध्यान दीजिए, क्योंकि इस क्वेश्चन में बोला है कैश बुक बनाने को, तो अब मैंने एंट्री तो एक बेसिक कर दिया। जब कभी भी कैश बुक बोला जाता है ना तो हम पूरी जर्नल नहीं करते हैं। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, जब कैश बुक बोला जाता है तो हम पूरी जर्नल नहीं करते, यानी ये सवाल अभी गलत है। सही पता कब होगा, जब मैं जितनी भी एंट्री कैश बुक में जो करी गई है ट्रांसफर, उस एंट्री को ना करके मैं हटाता जाऊंगा। ये हो गया सही एंट्री। यहां से क्या हटेगा सर, यहां से ये हटने वाला है, ये हो गया सही एंट्री। यहां से क्या हटेगा सर, यहां से ये हट जाएगा, ये हो गया सही एंट्री। यहां से हटाएंगे क्या सर, यहां से ये हटा देंगे, सही। अब जाके ये journal entry क्या माना जाएगा हमारा, ठीक माना जाएगा। पहले समझ में आ रही है यहां तक बात? यानी जब कैश बुक बोला जाएगा बनाने को तो journal entry में जहां जहां हम बैंक लिखते हैं ना, उसको journal entry में ना लिख के सीधा कहां लिख देंगे हम। और ये आपको मन में ही कैलकुलेशन करना होगा, ऐसा नहीं कि बोलो सर हम कैसे मिटाएंगे, हम वहां पे कैसे करेंगे, आपने तो मिटा दिया। मैंने समझाने के लिए बोला है कि जब कैश बुक होगा तो बैंक वाली कोई journal entry में नहीं होगा, वो सारी की सारी एंट्री कहाँ पहुंच जाएगी, कैश बुक में। ये इंटरनली आपको प्रैक्टिस से ही आ सकता है और कोई सिखा नहीं सकता आपको। जितने बार प्रैक्टिस करोगे, मान लो इसी क्वेश्चन को दो बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ऐसे करते हैं। एक और रह गया, the expense on issue of shares amount दस हजार। तो जब कभी भी issue of shares expense होता है तो issue of shares expense है और इसकी दो एंट्री होगी। एक तो हम पेमेंट करेंगे इसको, तो मैं दो एंट्री करने जा रहा हूं, इसकी साइड में ही कर देता हूं, यहाँ यही कर देते हैं, इशू एक्सपेंस टू बैंक, गया बैंक से पैसा निकल गया, कितने रुपए निकल गए? अब इसको पी एंड एल में भी भेजना है, statement profit and loss to issue expense, कितने? तो सर ये दो एंट्री आपको और करना पड़ेगा। देखिए हाँ कर दिया मैंने, अभी लास्ट में किया एक्सपेंस वाली। तो सर फाइनल कॉल अमाउंट जो सॉल्व करके बताया है, बस बुक में क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे थे इसलिए। सर कितने? नहीं मुस्कान, मैं मिसबिहेवियर का नहीं कह रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि हम इसका वाला करेंगे और जो ये रहेगा इसी की हम चर्चा करेंगे पूरे सब्जेक्ट में। अभी मैं इतना बता दूं ना, corporate account ना बड़ा सब्जेक्ट है, मैं हर बार कह रहा हूं कि भाई बड़ा सब्जेक्ट है, मेरे से ज़्यादा ना आप लोगों का कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। मैं जितने सवाल दूंगा ना आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब देखो हमने कितने दिन लगाए, पाँच से छः दिन लगाए, और बुक के दो क्वेश्चन भी करने में मेरे को और कॉन्सेप्ट बताना पड़ा। बुक के स्टार्टिंग के दो क्वेश्चन, और बुक में तो समझो कितने क्वेश्चन है, शायद बत्तीस क्वेश्चन है, तीस से बत्तीस क्वेश्चन है, तो हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ तो आएगा ना। ट्वेल्थ जैसा नहीं है, मैं हर बार कहता हूं बच्चों को, लेकिन बच्चे बोलते हैं सर ये तो ट्वेल्थ जैसी एंट्री आ रही है। ट्वेल्थ में कहाँ इसके अंदर इशू एक्सपेंस की रेयर ही शायद देखा हो किसी ने, नहीं देखा हो। उसके बाद जितने भी आगे आगे क्वेश्चन में बढ़िएगा, तो मैं तो सजेस्ट करता हूं कि भैया आपकी इच्छा है। देखिए अब ये फिर से क्या आ गया, सवाल नंबर तीन ही थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन आ गया। ये सवाल नंबर तीन जो चौथा क्वेश्चन है, तीसरा कहाँ गया? अच्छा तीसरा ये था, दूसरा अच्छा पहला तो खुद ही कर लिया था। सवाल नंबर चार जो है ना, इसमें देखो एडवांस क्वेश्चन आ गया, अप्लाई अलॉटेड, हालांकि फेलियर नहीं करा। और सवाल नंबर पांच के अंदर देखोगे तो हर क्वेश्चन इसमें प्रेफरेंस शेयर आ गया। तो ना मैं इसको बोलूँ ना कि करने का सबसे आसान तरीका क्या है, जो मैं क्लास में करवाता हूं तो एटलीस्ट दो बार तो आपको करना पड़ेगा भाई प्रैक्टिस। एक बार करने से और एक बार सिर्फ क्लास देख के रजिस्टर में नोट करोगे तो नहीं होगा। एक बार मैंने करा दिया और एक बार घर पे आपको सेल्फ भी करना पड़ेगा, तब जाके आप पेपर लिख पाओगे। नहीं तो मैं पहले ही कह दूं पेपर नहीं लिख पाओगे। एक बार मैं दिखा दूंगा पिछली बार का पेपर, क्योंकि अभी कुछ हुआ नहीं है, लास्ट ईयर का पेपर ना मैं डाल दूंगा इसके अंदर, जो पेपर आए थे ऑनर्स प्रोग्राम के, आप देखना उसमें शेयर कैपिटल का कैसा क्वेश्चन, शेयर कैपिटल का तो सवाल ही नहीं पूछा गया था पंद्रह नंबर में, जिसके लिए मेहनत कर रहे हैं हम।
उसका तो सवाल ही नहीं पूछा गया, सवाल आया था बोनस शेयर राइट इशू का। तो पेपर में डरा बिल्कुल भी नहीं रहा। आप अगर प्रैक्टिस रखोगे और ऑनर्स के अंदर जिस जो बच्चे सेमेस्टर चार के अंदर ऑनर्स मतलब कि जो सेमेस्टर दो में था ये ऑनर्स के बच्चों का, तो उनका पूछना एमसीक्यू आ गया था भैया चालीस से पैंतालीस नंबर का, तो तो वो एमसीक्यू में ही देख के डर के भाई ये कैसे करें, और बिल्कुल डिटेल लॉ पूछ लिया गया था उनसे। तो मैं इसलिए कहता हूँ किताब जब लोगे ना आप तो किताब में पढ़ोगे। जैसे मैं फॉर एग्जांपल कह दूँ कि what is the difference between the reserve capital and capital reserve, मैंने अपनी तरफ से बता दिया कि रिजर्व कैपिटल या फिर what is the security premium, लेकिन आपको याद तो नहीं होगा ना, वो आपको बुक से ही पढ़ना पड़ेगा। और ये चीजें ना आपके लाइफ में बहुत, जो बच्चा सीए करना चाहता है या सीए कर रहा है तो आपका इंटरमीडिएट, अगर आपने ईमानदारी से bcom कर लेते हो ना तो इंटरमीडिएट का अकाउंट्स खत्म हो जाता है। कोचिंग लेने की जरूरत नहीं है, इंटरमीडिएट तो आपका ऐसे हो जाता है, फाइनल के लिए लेना पड़ेगा इंटरमीडिएट ऐसे। जो बच्चा ग्रेजुएशन ईमानदारी से कहेगा तो इनकम टैक्स उसको नहीं पढ़ना, खत्म हो जाएगा। जो बच्चा ईमानदारी से ग्रेजुएशन, मतलब अगर ग्रेजुएट बंदा जो होता है ना, वो सीए का इंटर लेवल विदाउट कोचिंग के क्रैक कर सकता है, अगर बशर्ते उसने ईमानदारी से पढ़ा हो। बस फाइनल लेवल पे उसको कोचिंग की जरूरत पड़ती है, इसको ध्यान रखना। अगर मैं बोलूं जिसने बारहवीं ईमानदारी से शेयर कैपिटल को किया होगा ना, उसको इसके अंदर दिक्कत नहीं आएगी इतनी। अगर कोई एक दो एंट्री में बीच में डाल भी दूंगा ना तो आप तुरंत ग्रैब कर लोगे, तुरंत कैच कर लोगे कि अच्छा सर अच्छा ये तो पता है यहां से यहां से आया है। और ये कैश बुक वाले सवाल ना, अभी आप कुछ बच्चों को ऐसा लग रहा होगा अच्छा इसके अंदर ऐसे करते हैं, लेकिन आप याद करो ट्वेल्थ क्लास में आपने पचासों क्वेश्चन ऐसे किए होंगे जहां पे कैश बुक पूछा जाता है, पचासों क्वेश्चन ऐसे हैं जहां पे बैलेंस शीट पूछा जाता है, कई जगह पे ये एंट्री होता है ट्वेल्थ क्लास के अंदर, ठीक है।